नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं। हाँ जी, की हाल चाल, कैसे हो? लेकिन सबसे पहले बिलीव इन कर्मा। हाँ जी, आ गए आप। सबसे पहले परमपिता परमात्मा से हाथ जोड़कर ये निवेदन, आप खुश रहें, सुखी रहें, स्वस्थ रहें, आपकी हर मनोकामना पूर्ण हो, आपका जीवन खुशियों से भर जाए। आपके पितरों को मेरा नमन, आपके पितर आपको दिल खोल कर दें आशीर्वाद, आप पर माता रानी की मेहर हो, वाहिगुरु सच्चे बादशाह आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करें। विदेश जाने का सपना 2021 में आपका पूरा ज़रूर हो, क्योंकि अभी तो आप दिवाली बना लीजिए, अभी तो आप 27/10/2020 की इस एकादशी को बना लीजिए। आज मैं आपको बताऊंगी एकादशी का मात्र एक उपाय, और इस उपाय को करने से आपकी ज़िंदगी चुटकी बजाकर ही बदल जाएगी। पता है, लेकिन सबसे पहली बात, जो जर्नल बातें हैं आपको एकादशी की पता है, और अभी तक तो आप मास्टर हो चुके हैं, आप सब मेरा यूट्यूब परिवार आधे से ज़्यादा एस्ट्रोलॉजर बन चुका है, आपको पता है क्या करना है। एकादशी पर बिल्कुल भी चावल नहीं खाने। अक्सर देव मुझसे ये सवाल पूछता था कि मम्मी एकादशी पर चावल क्यों नहीं खाते। खैर वो मुझे मम्मी नहीं बोलता, वो मुझे माँ बोलता है, क्योंकि मम्मी बोलने के लिए मैंने बिल्कुल मना करा हुआ है। मम्मी बोलती मुझे इजिप्ट की वो मम्मियाँ याद आती हैं जो एक्चुअली ज़मीन के अंदर गड़ी हुई हैं, तो मैं मम्मी वम्मी नहीं हूँ। और माँ एक शब्द जय माता दी बोलते हैं आप, या मैं बोलती हूँ भगवती जगदम्बे शेरा वाली, तो रोम रोम में करंट दौड़ने लगता है। स्वेयर बता रही हूँ कि मतलब एनर्जीज आने लगती हैं। मेरे साथ तो ऐसा होता है, मुझे आपका नहीं पता आपके साथ कैसे होता है। तो मैं देव को हमेशा कहती बस चावल नहीं खाते, क्यों नहीं खाते? अरे नहीं खाते, मेरी माँ कहती है, तुम्हारी नानी कहती है कि चावल उस दिन जो है कीड़े बन जाते हैं, पंडित जी भी ये कहते हैं, और मेरे को नहीं पता, बस चावल नहीं खाते। लेकिन देव ने मुझे इस बार गीता पढ़कर बताया कि मम्मी एकादशी पर चावल बिल्कुल नहीं खाते। जो लोग एकादशी वाले दिन चावल खाते हैं उनको गाय हत्या के बराबर दोष लगता है। मैंने कहा तूने कहाँ से पढ़ ली ये बात? तो बोल रहा है मम्मी मैं आजकल एक बुक पढ़ रहा हूँ जो मैंने आपके ऑफिस से उठाई, और बुक का नाम है your life 7 last days, मतलब आपकी ज़िंदगी के वो 7 दिन जब आप मरने वाले हो उससे पहले के 7 दिन, ठीक है। तो मैंने कहा उसमें गीता कहाँ से आ गई? तो बोला मम्मी उसमें गीता के बारे में भी बताया है, चावल क्यों नहीं खाते। मम्मी आप इस घर में एकादशी पे चावल मत बनाया करो। मैंने कहा मेरा तो व्रत होता है, बट हमारे घर तो एकादशी पे चावल बनते हैं, क्योंकि हमारे घर जो लड़कियां काम करती हैं वो चावल खाती हैं, और मैं उन्हें समझाती हूँ तो वो कहती हैं दीदी हम खाना खाए बिना हमें जो पाप लगेगा हमें लगेगा, लेकिन हमें तो चावल खाने हैं। अब मैं किसी को भूखा तो नहीं रख सकती, वो उनके कर्माज है। तो मैंने कहा तू भी कई बार खा लेता है। मम्मी मुझे आज के बाद चावल मत देना, क्योंकि मैं गाय की हत्या का ये जो आरोप है अपने ऊपर नहीं ले सकता। तो दिल बाग बाग हो गया, खुश हो गया। क्यों?
मैं भी नहीं चाहती कि वो एकादशी पर चावल खाए, क्योंकि पाप तो पाप ही है। दूसरी बात, ये मेरे कहने पर वो करे ये भी मैं नहीं चाहती थी। मैं चाहती थी इंटरनल उसको ऐसा फील हो, अंदर से उसको ऐसा आए कि मुझे चावल नहीं खाने। और thank God, thank you Mata Rani कि आपने मेरे बच्चे को ये सीख दी। अब आपकी बारी। एकादशी पर चावल नहीं खाते, कहने वाले ये भी कहते हैं एकादशी पर अन्न नहीं खाते, फलहार करते हैं। लेकिन ये एप्लीकेबल है उन लोगों पर जो लोग एकादशी का व्रत रखते हैं, वो अन्न ना खाएं। लेकिन आप इससे एक बात कहूंगी, कलयुग है, बीमार बहुत ज़्यादा अगर आप रहते हैं, खिचड़ी खाने को डॉक्टर ने कहा है, आप अगर चावल के सिवा आपको कुछ डाइजेस्ट नहीं होता, आप गर्भवती हैं, आपका चावल खाने का मन कर रहा है, तो मन को मारकर भी कुछ मत करो। कहीं पर कोई मेडिकल कंडीशन है, कहीं पर कोई मजबूरी है और कहीं ऐसी जगह पर आप हैं जहाँ चावल के सिवा कुछ नहीं मिल सकता, तो भाई मेरे भूखे मत रहना। कई बार कुछ पाप हो भी जाते हैं तो उसका हमारे पास हल भी है। लोग ऐसा कहते हैं पंजाब के अंदर कि अगर एकादशी वाले दिन गलती से चावल खा लो तो द्वादशी वाले दिन सुबह उठकर फिर से चावल खा लेने चाहिए, तो पाप खत्म हो जाता है। खैर ये तो हम लोगों ने अपने लिए ना नियम बना रखे हैं ताकि हम उन चीज़ों से बच सकें। लेकिन आपसे मैं कहूँगी अगर कहीं फंस जाओ मजबूरी में तो फिर आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एकादशी पे चावल नहीं खाने, हरि विष्णु की पूजा करनी है, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना है और तुलसी को उस दिन छूना नहीं है, तुलसी की परिक्रमा करनी है, तुलसी पर दीप जलाना है, जल देना है। लेकिन अगर उस दिन संडे नहीं है तो ठीक है, अगर संडे है तो ये सब नहीं करना, बस तुलसी जी को दूर से प्रणाम कर दो। पर एकादशी विष्णु जी की पूजा का खास दिन है और विष्णु जी इस वक्त धरती पर ही हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया देव सोने गए हुए हैं और देव सोते कहाँ पर हैं? विष्णु जी अपने ससुराल जाकर समुद्र में रहते हैं और पुरुषोत्तम मास का पावन महीना चल रहा है। पुरुषोत्तम मास का जब पावन महीना चल रहा होता है, हालांकि जिस दिन 27/10 को जब मैं ये एकादशी की वीडियो बनाऊंगी तब पुरुषोत्तम मास का महीना नहीं होगा, ये तो आपको भी पता है, क्योंकि पुरुषोत्तम मास का महीना तो 16 अक्टूबर को खत्म हो जाएगा, 17 से अपने नवरात्रे शुरू हो जाएंगे। और ये दशहरे के अगले दिन की वीडियो है, हम दशहरा 26 तारीख को बना रहे हैं, 27 को एकादशी है। तो मतलब भगवान अल्टीमेट है तो इंडिया में ही है, तो हिंदुस्तान में ही है, तो वर्ल्ड के अंदर ही, समुद्र के अंदर ही, तो समुद्र में उनका घर है। क्योंकि याद रखिए ये अमेरिका यहाँ से यहाँ तक है, हिंदुस्तान यहाँ से यहाँ तक है, पाकिस्तान यहाँ से यहाँ तक है, ये तो भगवान ने नहीं बनाया था, ये तो हम इंसानों ने बनाया। हम हिंदू हैं, हम मुस्लिम हैं, हम पंजाबी हैं, हम तुमसे ऊपर हैं, हम तुमसे नीचे, तुम गरीब हो, तुम अमीर हो, ये सब कार्य हमारे द्वारा किए गए, भगवान जी ने ऐसी कोई व्यवस्था नहीं की थी। तो एकादशी पर करते क्या है ये सब आपको पता है। पीपल के पेड़ की परिक्रमा करते हैं, पीपल पे घी का दिया जलाते हैं, पीपल पे मीठा पानी अर्पण करते हैं। लेकिन आज मैं अपनी एक विशेष मनोकामना के लिए आपको वीडियो बताने जा रही हूँ। दशहरे के ठीक अगले दिन जो एकादशी है उस पर लक्ष्मी को कैसे प्रसन्न किया जाए, कैसे हम पूर्णमासी पर लक्ष्मी जी को घर ला रहे हैं, हम विष्णु को घर कैसे लेकर आए, हम पॉजिटिव एनर्जीज को घर कैसे लेकर आए, इस वीडियो में मैं आपके साथ यही शेयर करूंगी।
आपको क्या करना है, एक खूबसूरत सा पीले रंग का कपड़ा ले लेना है। और अगर ये पीले रंग का कपड़ा साटन का कपड़ा हो तो ओए होए, फिर तो बात ही क्या है, ठीक है। अगर ना मिले तो कॉटन का कपड़ा भी चलेगा, अगर पीले रंग का ना मिले और लाल रंग का मिले तो भी चलेगा, लेकिन फर्स्ट पीले रंग का कपड़ा होना चाहिए। ये कपड़ा आप नया बाजार से खरीदे तो अच्छा होगा, लेकिन घर में ऐसा कपड़ा रखा हुआ है जो आपने इस्तेमाल नहीं किया तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने उसमें 7 मुट्ठी पीली सरसों डाली। 7 मुट्ठी पीली सरसों डालने के बाद 7 बेसन के लड्डू डाले। उस पीले कपड़े को बिछा लीजिए सामने, उसमें 7 हल्दी की गांठ डाली, 7 गोमती चक्र डाले, 7 एक-एक रुपए के सिक्के डाले और इस पोटली को आपने बांध दिया उसी कपड़े से, ठीक है। और इसे लेकर आप केले के पेड़ के पास पहुंच गए। केले के पेड़ के सामने आपने फूल अर्पण करे, मीठा जल अर्पण किया एकादशी वाले दिन, और आपने इसे घी का दिया जलाकर इस पोटली को केले के पेड़ पर बांध दिया। अब आप लीजिए केले के पेड़ की 7 परिक्रमाएं। अगर केले का पेड़ आपके घर में है तो ये उपाय आपको अपने घर में नहीं करना है, ये उपाय आपको सामाजिक तौर पर बने हुए किसी मंदिर में जाकर करना है। अगर आप महाराष्ट्र में हैं और अभी तक, क्योंकि मैं ये वीडियो 2 अक्टूबर को शूट कर रही हूँ और वीडियो है 27 अक्टूबर की, अभी 2 अक्टूबर तक वहां पे लॉकडाउन चल रहा है, मंदिर बंद है, लेकिन अगर 27 अक्टूबर तक भी मंदिर बंद रहे तो घर के आसपास बहुत सारे केले के पेड़ होते हैं, आप उस पर कर सकते हैं। अगर आपको सामान नहीं मिल रहा, नहीं कर सकते, तो प्लीज फिर मत कीजिएगा। आप मुझसे व्हाट्सअप करके ये पूछेंगे मैडम जी हमारे यहाँ तो मंदिर बंद है, हम क्या करें, तो फिर आप ये उपाय नहीं कर सकते। हर उपाय हर कोई नहीं कर सकता, वो आपके भाग्य में नहीं है, तो आप अगली एकादशी पर इस उपाय को कर लीजिएगा। फिलहाल आप इस एकादशी पर नहीं कर सकते, ठीक है। अब हमने घी का दिया जलाया और केले के पेड़ की परिक्रमा करी और मन ही मन आंखें बंद कर कर बोलना है, हे नारायण, हे सत्यदेव, हे हरि विष्णु, हे परमपिता परमात्मा, मैं आपको अपने साथ अपने घर लेकर जाऊंगा या जाऊंगी और आपके साथ लक्ष्मी जी भी जाएंगी। आप आइए मेरे साथ, लक्ष्मी मेरे साथ चलिए और लक्ष्मी के साथ मेरे घर में परमपिता परमात्मा वास कीजिए। आपने इस पोटली को उठाया, केले के पेड़ पर बांध ही दिया था। आपने परिक्रमा कर ली, आपने घी का दिया जला दिया। आपने अब केले का एक पत्ता तोड़ना है, उस पत्ते को तोड़कर वहीं पर हल्दी से बैठकर उस पर स्वास्तिक बनाना है केले के पेड़ के पास ही। और फिर आपने इस पत्ते को घर लाकर चाहे तो अपनी तिजोरी में लाल कपड़ा बिछाकर उस पर इसे बिछा दीजिए, चाहे तो अपने घर के मुख्य दरवाजे पर इसे टांग दीजिए। आप देखिए आपके घर की सारी नेगेटिव एनर्जी निकल जाएगी, लक्ष्मी आएगी, रास्ते खुल जाएंगे। ये जो आप कल दशहरा मना चुके हैं उसके बाद किया हुआ ये जादुई उपाय है, एकादशी के अंदर किया हुआ ये मात्र एक उपाय है जो आपकी जिंदगी को पूरी तरह से बदल देगा और आपके घर में धन लेकर आएगा, दौलत लेकर आएगा। वैसे मैं आपसे ये भी कह सकती थी कि पेड़ के जड़ की जो पेड़ है उसकी जड़ निकाल के ले आओ, ऐसा कहकर मैं आपके फ़ायदे के लिए पेड़ को नुकसान नहीं पहुंचा सकती कि आप पेड़ उखाड़ दो, फिर उसकी जड़ निकालो, फिर उसकी, आप चाहे इतनी सी मिट्टी ले आना उस पेड़ की जहाँ पर आपने ये पोटली बांधी है, चाहे आप इतना सा एक पत्ते का टुकड़ा ले आना, चाहे इतना बड़ा पत्ता ले आना। अगर मैं डॉक्टर वाई राखी इस उपाय को करती या मैं करूँगी तो मैं तो पूरा पत्ता लाऊंगी, मुझे कम नहीं चाहिए, मुझे तो ज़्यादा चाहिए। पत्ता लाकर मैं घर में अपना तिजोरी खाली करके साफ़ सुथरी करके उसमें लाल कपड़ा बिछाकर और लक्ष्मी विष्णु को मैं बिठा रही हूँ, ऐसे कर कर उस पर उसे बिछा दीजिए और उसके ऊपर अपने जो तिजोरी में आप सामान रखते हैं, जेवर, पैसे, पेपर जो भी है वो रख दीजिए, या फिर आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर इसे लगा रहने दीजिए और इस एकादशी से अगली एकादशी तक लगा रहने दीजिए। अब आप विश्वास और श्रद्धा के साथ इसे कीजिए। अगर आप में विश्वास और ट्रस्ट है तो आपके काम बनेंगे ही बनेंगे, ये उपाय आपको रिजल्ट देगा ही देगा, ये आपके ऊपर है। लेकिन आपके अंदर विश्वास की जो घंटी है वो ज़रूर होनी चाहिए। हो ही नहीं सकता कि आपको रिजल्ट ना मिले। लेकिन आपके घर में बहुत से लड़ाई झगड़े खत्म हो जाएंगे, चेंजेस आने शुरू हो जाएंगे, रुका हुआ पैसा आ जाएगा, मन प्रसन्न रहेगा, घर के अंदर काम बनने लग जाएंगे। और लोगों के काम बनते हैं। आप यूट्यूब पर जाकर मेरे वीडियोस उठाकर देखिए, जिनके घर पोटली पहुंची भी नहीं है वहां भी लोगों ने किया कि हमारा रुका हुआ पैसा था, हमने अभी आपको राखी जी पैसे जमा कराए हैं, हमारा नाम दिया है, हमारी पोटली की पूजा शुरू हुई और हमारे घर में पैसे आने शुरू हो गए। ये मैं तो नहीं कह रही हूँ। चलिए एक कमेंट अगर आप लोग कहते हैं मैं लिखवाती हूँ, दो लिखवाती हूँ, भाई इतने लाखों कमेंट्स तो भाई मेरे पास इतने <laughs> मैं, मेरा पति और मेरा बच्चा यहाँ दिल्ली में रहते हैं, मेरा पूरा ससुराल हैदराबाद में है, मेरी मम्मी मुझसे घर से थोड़ी सी दूर रहती है और बाकी मेरा पूरा मायका, मेरे रहने वाले सब पंजाब में है। तो मैं इतना आपको पता है कि रिश्तेदार भी किसी के कहने पर नहीं लिखते हैं। आप मेरे वही के वही सब्सक्राइबर्स हैं, वही वही लोग हैं जो रोज़ कमेंट्स करते हैं और हमेशा लिखते हैं मैम फर्स्ट कमेंट्स, मैम मैं कल से आपकी वीडियो का वेट कर रहा था, मैम ये, मैम लव you, ma'am जय माता दी। तो आप वही हैं। और मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ कुछ लोग हैं जो कमेंट कर रहे हैं और कमेंट करके उनकी ज़िंदगी में ज़बरदस्त बदलाव आया बिना कोई उपाय करे, क्योंकि वो अच्छा कर रहे हैं, अच्छा दे रहे हैं, तो वो they are getting a results good. ये कलयुग है, कल करो आज रिजल्ट पाओ। कलयुग में भगवान को पाने का सबसे आसान तरीका है। किसी भी युग में भगवान को इतनी आसानी से नहीं पाया जा सकता जितना कलयुग में पाया जा सकता है, क्योंकि भगवान आपके आसपास ही है, एनर्जीज में ही है, लोगों में ही है। तो भगवान को कलयुग में प्राप्त करना सबसे आसान है, विद कॉन्फिडेंस, विद कॉम्प्लीमेंट्स। कैसे हैं आप? ठीक है, आप बहुत अच्छे हैं, भगवान करे आप भला ही हो आपका। कर भला तो हो भला। तो आप हमेशा थम्स दिखाते हैं, लाइक्स करते हैं, शेयर करते हैं। जो लोग ऐसा करते हैं उनकी ज़िंदगी में चेंजेस अपने आप आते रहते हैं, I swear आते हैं, क्योंकि आप जो दे रहे हैं रिटर्न में भी आपको वो मिलेगा। और जब आप अच्छा अच्छा बोलते हैं लोगों के लिए तो अपने लिए भी अच्छा अच्छा सुनते हैं। जब आप अच्छा सुनते हैं तो आपका पूरी पर्सनैलिटी चेंज हो जाती है। आपको लगता है यार जिंदगी कितनी खूबसूरत है, सुबह 4 बजे उठकर कितना अच्छा लगता है, लाइफ बदल गई है, जिंदगी में मैं एनर्जेटिक फील कर रहा हूँ। 2-3 दिन मुझे आलस लगा, मुझे उठने का मन नहीं करा, मुझे नींद आई, लेकिन I feel good. एक बार दोस्त 4 बजे उठकर तो देखो, जिंदगी खूबसूरत हो जाती है।
आनंद ही आ जाता है, चारों तरफ शांति, लोग गहरी नींद में, आपका ईश्वर के साथ सीधा कनेक्शन होता है, आप उनसे बात करते हैं, वो आपको जवाब देते हैं। तो एकादशी की पूजा इस बार सुबह 4 बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठकर जरूर करें। अगर आपको पीरियड्स हो रहे हैं तो आप ये उपाय नहीं कर सकते, ये उपाय आप किसी और से नहीं करवा सकते कि मैडम जी मुझे पीरियड्स हो रहे हैं, क्या मेरे हस्बैंड कर लें। अगर हस्बैंड अपनी मर्जी से विश्वास के साथ करना चाहते हैं तो ये उपाय फलीभूत होगा। आप उन पर प्रेशर डालकर जबरदस्ती ये उपाय ना करवाएं, अन्यथा इसका कोई फल नहीं मिलेगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको एकादशी की वीडियो जरूर पसंद आई होगी, जो दशहरे के ठीक अगले दिन है, 27/10/2020 2020। और भगवान का सदैव शुक्रिया करते रहें। मेरे को इंस्टा पर सुबह 30 सेकेंड की मेरी एक वीडियो सुबह 7 बजे से पहले मैं डालती हूँ, किस दिन क्या करें। और इस एकादशी की वीडियो का भी मैंने खास उपाय आपको नहीं बताया, जो आपको 27 तारीख को सुबह 10 बजे, सुबह 7 बजे से पहले मेरे इंस्टा पर मिलेगा। तो मेरे इंस्टा को ज़रूर फॉलो करें और मेरे 5 मिनट स्टोरीज़ को फॉलो करें। अगर आपको इस एकादशी से जुड़ी हुई कहानी सुननी है तो वो आपको मेरे 5 मिनट स्टोरी चैनल पर मिलेगी। और अपनी इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में प्लीज़ ज़रूर शेयर करिए। मेरे ये जो 3 नंबर आपको बैनर पे दिख रहे हैं, इन 3 नंबरों को अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर ऐड कर दीजिए, अगर आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स के और लोगों को एतराज़ नहीं है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा परिवार हमारा बढ़े और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ की नॉलेज हो। फिलहाल दीजिए इजाज़त, लेकिन चलते चलते एक मुस्कुराहट मेरे लिए। जय माता दी। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के 78 कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।